एंड्रॉयड मोबाइल को कैसे update करते हैं, इस चीज़ को लेकर दोस्तों आप बहुत ज़्यादा परेशान होते होंगे, लेकिन आज आपको इस वीडियो में इसका 101% सॉल्यूशन मिलने वाला है। आपके पास किसी भी तरह का कोई भी कंपनी का एंड्रॉयड मोबाइल हो, आप उसको घर पर बैठे बैठे update कर सकते हैं और अपने मोबाइल की बहुत सारी प्रॉब्लम, जैसे कि मोबाइल का हैंग करना, लैग करना, बैटरी जल्दी से खत्म कर देना, सही से नेटवर्क का काम ना करना, सही से ब्लूटूथ का काम ना करना, बहुत सारी चीज़ें डिपेंड करती है। कोई एक पर्टिकुलर एप्लीकेशन जो सही से वर्क नहीं कर रही हो, अटक रहा हो, यानी कि सॉफ्टवेयर update होने के बाद आपका मोबाइल काफ़ी हद तक बहुत ज़्यादा स्मूथ हो जाता है, ओके, फास्ट हो जाता है, ठीक है। तो इसलिए अप टू डेट आपको अपने सॉफ्टवेयर को रखना चाहिए मोबाइल के, और कुछ नए नए फीचर भी मिल जाते हैं, है ना, परफॉर्मेंस बढ़ती है आपके मोबाइल की। तो कैसे update करना है आपको अपना एंड्रॉइड मोबाइल, उसके लिए थोड़ा वीडियो को ध्यान से देखना। वीडियो अच्छी लगे, यूजफुल लगे, आपके लाइफ में काम आने वाली वीडियो हो तो वीडियो को लाइक करना, सब्सक्राइब करना यूट्यूब पर देख रहे हैं तो, और यदि फेसबुक पर देख रहे हैं तो फॉलो करना चैनल को, ठीक है। तो करते हैं दोस्तों वीडियो को स्टार्ट। मेरा नाम धर्मेंद्र कुमार सैनी, आप देख रहे हैं technical boss यूट्यूब चैनल। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। अब दोस्तों देखना, जैसे कि मेरे पास दो मोबाइल है, दोनों ही मोबाइल में अलग अलग तरीके से सॉफ्टवेयर update का ऑप्शन आता है, लेकिन update करने का जो प्रोसेस है वो बिल्कुल सेम ही है, लेकिन update का ऑप्शन कहां से निकलता है वो थोड़ा डिफरेंट हो जाता है अलग अलग मोबाइलों में, ठीक है। दो ही तरीके से निकलेगा। देखिए सिंपली या तो आपको अपने मोबाइल की सेटिंग में जाना है, सबसे नीचे चले जाना है, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलता है सॉफ्टवेयर update, ठीक है। और यदि इस वाले मोबाइल की बात करें तो सिंपली इसकी भी आप सेटिंग में चले जाएंगे, सबसे नीचे चले जाएंगे, इसमें भी डायरेक्टिव ऑप्शन दे रखा है यहाँ पर सॉफ्टवेयर update. लेकिन कुछ मोबाइल के अंदर अब अबाउट फोन के अंदर जाकर ही ये सेटिंग मिलती है। अबाउट फोन के अंदर जाएंगे तो सॉफ्टवेयर update का ऑप्शन मिलेगा, या फिर कुछ फोन के अंदर सबसे ऊपर ही यहाँ पर रहता है सॉफ्टवेयर update का ऑप्शन। तो ये तो दोस्तों इस तरीके से तो आप ये फीचर निकालेंगे सॉफ्टवेयर update, ओके। जैसे आप इस फीचर को निकाल लेते हैं, देखिए जैसे इस मोबाइल पे मैंने क्लिक किया सॉफ्टवेयर update, ओके, इसमें तो इस तरीके की स्क्रीन आई है, और यदि मैं इस पर क्लिक करता हूं तो इसमें आई है इस तरह की स्क्रीन। यहाँ पर देखिए डाउनलोड एंड इंस्टॉल लिखा हुआ आ रहा है, इसमें कहीं पर भी डाउनलोड एंड इंस्टॉल लिखा हुआ नहीं आ रहा है, ठीक है। तो इसमें ऑटोमेटिक दोस्तों कुछ मोबाइल में देखिए यहाँ पर अप टू डेट है, ऑटोमेटिक update होता रहता है, तो आपको घबराना नहीं है, चेक कर लेना है कि आपका update है या नहीं। यहाँ पर क्लिक करेंगे सेटिंग पर, यहाँ पर देखिए आपका है ऑटो डाउनलोड और ऑटो update ओवरनाइट, ठीक है। तो ये सेटिंग है तो आपका अपने आप ही update हो जाता है, update करने की जरूरत नहीं है। यहाँ पर लिखा होगा official version up to date, यहाँ पर देखिए अप टू डेट आ रहा है, तो यदि अप टू डेट आ रहा है लिखा हो तो update करने की जरूरत नहीं है। लेकिन यदि ऐसा आ रहा है आपके मोबाइल में डाउनलोड एंड इंस्टॉल, तो सिंपली यहाँ पर क्लिक करेंगे, ये सॉफ्टवेयर आ गया है दोस्तों। देखिए अब update रेडी टू इंस्टॉल, ठीक है, डाउनलोड ये हो जाता है अपने आप ही, लेकिन इसको इंस्टॉल करना पड़ता है। तो यहाँ पर सिंपली आपको इंस्टॉल नाउ पर क्लिक करना है। अब मैं आपको पूरा लाइव देखो दिखाऊंगा किस तरीके से इसको इंस्टॉल करना है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर ये एंड्रॉयड सिस्टम update हो रहा है, यहाँ पर आपका मोबाइल स्विच ऑफ भी होगा, अपने आप ही ऑन होगा, ओके। और यहाँ पर जितने भी प्रोसेसिंग है आपके पैकेज है वो update होंगे, तो यहाँ पर घबराना नहीं है, लेकिन ध्यान रखना इस प्रोसेस को करने से पहले, यानी कि इंस्टॉल करने से पहले सॉफ्टवेयर को आपके मोबाइल की बैटरी साठ परसेंट से कम ना हो, ठीक है, क्योंकि इसको update होने में साठ परसेंट से ज़्यादा बैटरी रिक्वायर होती है, ओके दोस्तों। तो यहाँ पर ही आपको ध्यान रखना है। अब इस तरीके से आपका मोबाइल स्विच ऑफ होगा, अपने आप ही वापस से ऑन भी हो जाएगा। लेकिन ऐसा नहीं है कि स्विच ऑफ होकर ऑन हो जाएगा तो तुरंत ही update हो गया आपका मोबाइल। तो यहाँ पर कुछ और भी प्रोसेसिंग चलती है, जैसे कि जो आपका यूआई है, जैसे इसमें वन यूआई है तो इसको भी update करता है आपका सॉफ्टवेयर, ओके, ऑटोमेटिकली। तो यहाँ पर करना कुछ नहीं होता है, केवल आपको इंस्टॉल बटन पर दबाना है। उसके बाद जब ये हो जाएगा सब कुछ एक जगह और आपको एक सेटिंग करनी है बस लास्ट में, उसको देख कर जाना। तो यहाँ पर 25% चल रहा है, इसको जब तक कंप्लीट हो मैं वीडियो को रोक देता हूँ। अब दोस्तों आप लोग देख सकते हो वो 100% होने के बाद अपने आप ही मोबाइल दोबारा से स्विच ऑन हुआ है। अब दोस्तों मैं आपको यहाँ पर एक चीज़ बता दूँ, एक चीज़ का विशेष ध्यान रखना, यदि आपकी कोई अर्जेंटली कॉल आने वाली है या आपको किसी से कॉल करनी है तो दोस्तों वहाँ पर अपने मोबाइल को update मत करना, क्योंकि इसको update होने में एटलीस्ट 15 से 20 मिनट लग जाते हैं, कभी-कभी 25 मिनट लग जाते हैं। तो यहाँ पर मैं 15 मिनट तो इसको मतलब 100 तक जाने तक ही हो गई मेरे, जो कि मैंने वीडियो कट कर दिया है, और अभी भी आप लोग देख सकते हो और भी टाइम लगेगा। तो इसलिए मैंने सोचा है आप लोगों को बता दूं कि यदि अर्जेंटली कोई आपको कॉल आनी है या किसी को करनी है तो मत करिएगा, इसको रात को करिएगा बैठ के जब आप फ्री हो। अब दोस्तों आप लोग देख सकते हो फोन वापस से स्विच ऑफ होकर ऑन हो चुका है। अब यहाँ पर जो वन यूआई है वो ऑप्टिमाइज कर रहा है ऐप्स को, तो इसको भी टाइम लगेगा होने में, है ना। अभी 4% ही हुआ है तो 100% होने तक टाइम लगेगा, है ना। तो इसलिए मैं आपको पहले ही बोला, यदि आपको कोई अर्जेंटली कॉल करनी है और आपकी बैटरी 60% से नीचे है तो आपको अपना Mobile Update नहीं करना है, ठीक है, क्योंकि इसके लिए 60% बैटरी चाहिए। क्योंकि यदि बैटरी डाउन हो जाती है ना या ये प्रोसेस चलते समय, ठीक है, तो हो सकता है आपके मोबाइल के सॉफ्टवेयर में कोई दिक्कत आ जाए, क्योंकि सॉफ्टवेयर पहले वाला update हो रहा है वो बीच में अटक जाएगा, तुरंत फ़ोन स्विच ऑफ होगा तो दिक्कत आ जाएगी। इसलिए बैटरी को फुल चार्ज करके या 60% से ऊपर से ही आपको update करना है। तो इसको मैं 100% कर लेता हूँ, जब तक कर लेता हूँ वीडियो को स्किप। अब दोस्तों आप लोग देख सकते हो ये जो प्रोसेस था ऑप्टिमाइजिंग ऐप का ये 100% पूरा हो चुका है और यहाँ पर मोबाइल स्विच ऑन हो चुका है। तो यहाँ पर करते हैं मोबाइल का जो लॉक है उसको ओपन और देखते हैं कैसी स्क्रीन यहाँ पर आती है, ठीक है। इसके बाद आपको एक सेटिंग और करनी है, उसको भी देख कर जाना, वरना पूरा प्रोसेस आप नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ पर फोन स्टार्ट हो रहा है, आप लोग देख सकते हैं, तो फोन को स्टार्ट होने देते हैं, थोड़ा टाइम लगता है 1-2 मिनट, तो वीडियो को दोबारा से स्किप कर लेते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर आप लोग देख सकते हो फोन ऑन हो चुका है। तो इसका मतलब ये नहीं है कि अब आप अपने फ़ोन को स्विच ऑफ कर देंगे या फिर बैटरी डाउन कर देंगे अपने मोबाइल की। यहाँ पर ऊपर की साइड आप देखेंगे एक प्रोसेस और चलता है नोटिफिकेशन में, ये देखिए फिनिशिंग सिस्टम update, अभी फिनिश नहीं हुआ है, अभी चल रहा है प्रोसेस। तो यहाँ पर आपको और थोड़ी देर वेट करना है जब तक ये पूरी लाइन ब्लू ना हो जाए लास्ट तक, और यहाँ पर ओके का बटन आएगा, ओके, तो आपको उस पर ओके का बटन करना है, या फिर वो लाइन पूरी हो जाएगी। किसी किसी मोबाइल में ये ऑटोमेटिक भी हो जाता है, तो आपको चेक करना है कोई और update तो नहीं आ रहा है। फिर इसके बाद आपको एक चीज़ और चेक करनी है, पहले इसको हो जाने देते हैं पूरा। अब दोस्तों आप लोग देख सकते हो सॉफ्टवेयर अप टू डेट हो चुका है, यहाँ पर ओके का बटन आ चुका है, तो मैं कर देता हूँ उसको ओके। तो ऐसा नहीं है कि आपके मोबाइल में ओके आएगा ही आएगा, जरूरी नहीं है, लेकिन आपको इंश्योर कैसे होंगे कि आपका phone update हो चुका है, ये चेक करने के लिए आपको जो कि मैंने आपको बोला था एक सेटिंग और चेक करनी है वो करना है। आपको अब अपने मोबाइल की सेटिंग में चले जाना है, देखिए यहाँ पर इस तरीके से।
सेटिंग में जाने के बाद वापस से चले जाएंगे आप सॉफ्टवेयर update वाले ऑप्शन में, ठीक है। सॉफ्टवेयर update वाले ऑप्शन में चले जाना है और यहाँ पर दोस्तों देखिए लास्ट update आएगा लिखा हुआ, ठीक है, या फिर यहाँ पर आपको क्लिक करना है डाउनलोड एंड इंस्टॉल पर वापस से। तो जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे ये चेकिंग करेगा। अब यहाँ पर यदि आपका मोबाइल आपको बताता है, जैसे कि इस वाले मोबाइल में दिखा रहा था सॉफ्टवेयर अप टू डेट, इसका पहले से अप टू डेट है, इसमें हमने किया है, तो यहाँ पर अब आ चुका है your software is up to date, तो ये लिखा हुआ जाएगा। किसी किसी मोबाइल में क्या है ना, डबल डबल update उठा लेता है मोबाइल, तो आपको वापस से भी update करना पड़ जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर आकर आपको चेक करना जरूरी है कि क्या कंप्लीटली update हो चुका है क्या, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों आपको अपने मोबाइल को update करना है। I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। और दोस्तों ये प्रॉपर सॉल्यूशन है इसका। इसके बाद आपका मोबाइल स्मूथ हो जाता है, स्लो जो चलता है वो ठीक हो जाता है, ठीक है। काफ़ी बहुत सारी प्रॉब्लम दूर हो जाती है आपके मोबाइल की, अप टू डेट हो जाता है, मतलब कि वो सिस्टम के अनुसार जितनी भी आपकी ऐप है उसको ऑप्टिमाइज कर देता है, ठीक है। तो I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो, कुछ ना सीखने को मिलेगा। वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, फेसबुक पर देख रहे तो फॉलो करना। सो नमस्कार दोस्तों, आपका दिन शुभ हो।